भारतीय मूल की ब्रितानी जासूस नूर इनायत ख़ान को ब्रिटेन आज ब्लू प्लैक मेमोरियल यानी नीली पट्टी स्मारक सम्मान देने जा रहा है। नूर इनायत ख़ान मैसूर के राजा टीपू सुल्तान की वंशज थी। नूर इनायत ख़ान पहली महिला अंडरकवर रेडियो ऑपरेटर थी जिन्हें जून 1943 में नाज़ी के कब्जे वाले फ्रांस में भेजा गया था। सितंबर 1944 में डाख़ो कंसंट्रेशन कैंप में नाज़ियों ने उन्हें तीन अन्य महिला एजेंट्स के साथ गोली मार दी थी। मौत के पांच साल बाद इनायत ख़ान को उनकी बहादुरी के लिए ब्रिटेन ने जॉर्ज क्रॉस से सम्मानित किया। हिम्मत और बहादुरी के लिए दिया जाने वाला ये देश का दूसरा सर्वोच्च सम्मान है। लंदन के वेस्ट एंड के टैविटॉन स्ट्रीट पर मौजूद उनके घर के सामने आज शाम इस ब्लू प्लैक को अनवेल किया जाएगा। इतिहास में उनके योगदान को याद करते हुए जाने माने लोगों के घरों के सामने या घरों के दीवार पर ब्लू प्लैक लगाया जाता है। नूर इनायत ख़ान भारतीय मूल की पहली ऐसी महिला है जिन्हें ये सम्मान दिया जा रहा है। मैंने इतिहासकारों से बात की और ये समझने की कोशिश की कि नूर इनायत ख़ान को ब्लू प्लैक सम्मान दिया जाना क्यों महत्वपूर्ण है।
पहले बात ये है कि साउथ एशियन वुमेन के लिए ये फर्स्ट प्लाक है। बिसाइड्स नूर्स मैसेजेस बहुत इम्पोर्टेंट है। नूर स्टूड फॉर पीस, शांति के लिए, और ये भी पता चले कि उसने फैशिज्म के अगेंस्ट लड़ने के लिए अपना जान दे दिया था।
इससे पहले जिन भारतीयों को ब्लू प्लैक सम्मान मिल चुका है उनमें महात्मा गांधी, पंडित नेहरू और बाबा साहेब अंबेडकर शामिल है।